हेल दोस्तों मैं आप सभी का एक बार स्वक्त करता हूं ने योटिब चैनल क्रेजी गयान पर दोस्तों आज के शुड़ों आप सभी के लिए का रिफ्यू लेकर आया हो और यह जो ट्रिक है दोस्तों आपको काफी जादा पसंद आएगा अगर दोस्तों आप अपने जहां पर भी यूज करना चाहते हो काफी आसानी से यूज कर पाओगे तो यहां पर दोस्तों जैसी मैं यहां पर जोन लिखूंगा तो यहां पर दोस्तों आप देख सकते हैं जैसी यहां पर मैंने जोन लिखा तो यहां पर लिखावा आच चुका है अभी एक बार और दि होता है ना कि हम किसी के साथ chatting करते हैं बार-बार किसी ना किसी sentence को बार-बार repeat करते हैं या फिर दोस्तों बहुत सारे ऐसे sentence होते हैं जिसे दोस्तों हम हर किसी को send करते हैं जैसे कैसे हो अभी मैं busy हूँ या फिर क्या काम कर रहे हो ये सारे word दोस्तों हम अपने friend के साथ chatting करते वक्त यूज करते हैं लेकिन दोस्तों इन्हें type करने में हमारा थोड़ा सा time तो खराब होई जाता है तो दोस्तों आज की शुड में आप सभी को चिखाऊंगा कि किस तरीके से यहाँ पर आपको चार वर्ड लिखना है और यहाँ पर चार वर्ड लिखने के बाद दोस्तों वो जो वर्ड है वो पुरा-पुरा एक sentence में बदल जायेगा यहाँ पर दोस्तों आप अपनी मर्जी से खुच से यहाँ पर sentence businessman सकते हो या फिर दोस्तों आप अपनी मर्जी से हमारा कोई भी 4 वर्ड select कर सकते हो तौँ चली दोस्तों आप मैं आपको बदा देता हूँ यह क अगर आपको डाउनलोड करना हो तो इसका लिंक मैंने छोड़ दिया वीडियो के डिस्क्रिप्षन में तो हाँ से आपसे डाउनलोड कर लिजिएगा आपको बताना चाहूंगा कि वीडियो के टाइटल पर आप करिए सबसे उपर आपको application का link मिल जाएगा उसके उपर क्लिक करके आप इसे download कर सकते हैं download करेंगो दोस्तों यहाँ पर आप इसे open कर लीजेगा और जैसी दोस्तों आप इसे open करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने live example देके दिखा देता हूँ तो यहाँ पर आपको word बनाने के लिए simply आपको plus key button पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको keyword में z से आपको कुछ भी लिख देना है तो यहाँ पर हम लिख देते हैं z nick ठीक है उसके बाद दोस्तों यहाँ पर मैं कुछ भी type कर देता हूँ जैसे तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ घर पर हो ठीक है तो हयाँ पर हम लिख देते हैं घर पर हो तो यहाँ पर हमने यह बना लिया यहाँ दोस्तों simply आपको save key button पर klik कर देना और जैसी दोस्तों आप कहीं भी z nick क्लिक होगे तो हां पर दुस्तों ये लिखावा आ तो मुझे कोपि करना पढ़ा ना किसी चीज के उपर क्लिक करना पढ़ा अा...